वेलकम तो मैं चैनल अमरीन्स रेसिपीज आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ एक बहुत ही इंस्टिंट और जटपट से बनने वाली बर्फी की रेसिपी जिसे हम बनाएंगे सूजी और कोकनेट के साथ तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या इंग्रीड इसे मैंने उपर से जो इसका ब्लैक कवर होता है उसे मैंने पील कर लिया है और इसे मैंने हलका सा इसे दरदरा सा मिक्सर में पीस लिया है साथ में मैंने यहाँ पर एक कटोरी सूजी ली है यह बारीक वाली सूजी है साथ में आदी कटोरी मैंने शुगर ली है चीनी जिसे मैंने पीस लिया है मिकसर में आदी कटोरी मैंने कंडेंस्ट मिल्क का लिया है और आदा कटोरी मैंने यहाँ पर घी लिया है साथ में एक कप दूद्ध हमें लगेगा साथ में कुछ बादाम आप अपनी चोईस के ड्राइप्रूट्स यूज कर सकते हैं उसी के साथ इलाइची और जाइकल का पौडर तो सबसे पहले कडाई हम गरम करने रख देंगे और उसमें हम एट कर लेंगे घी तो घी को अच्छी तरह से हम पिकलने देंगे जैसे ही घी हलका गरम हो जाए हम उसमें दाल देंगे सोजी अब अच्छी तरह से इसे भून लीजे तो इसमें हलकी हलकी खुशबू आने लगेगी हमें बहुत जादा इसे ब्राउन नहीं करना है इसका कलर चेंज नहीं करना है तो हमें हलका इसे भूनना है दीमी आज पर और जैसे इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगे हम इसमें बाकी के इंग्रीडियंटस आइड कर देंगे तो देखिए मैं दो मिनिट इसे भून लिया है अब साथ में मैंने इसमें आड कर लिया है कोकोनेट तो वैसे तो हम coconut grate करके भी ले सकते है पर अगर आप इसे थोड़ा सा पीस लेंगे तो जाधा अच्छा है तो पीसने के टाइम पे हम इसे बहुत जाधा ग्राइड नी करना है हलका हलका ग्राइड करना है तो देखे इसका texture आपको दिखाई दे रहा है थोड़ा सा इसका rough texture है बिल्कुल भी जाधा smooth नहीं है तो अच्छी तरह से मैंने coconut डाल के भी इसे अच्छी तरह से भून लिया है अब हम इसमें दालेंगे दूद तो जैसे ही हम दूद दालेंगे तो यह जो सूजी है यह फूटने लगेगी और इसकी quantity थोड़ी से बढ़ जाएगी और यह अच्छी तरह से पक जाएगी अच्छी तरह से इसे भी आप भून लिजे अब मैं दाल रही हूँ यहाँ पर sugar, पिसीवी चीनी चीनी की quantity मैंने थोड़ी यूज की है क्योंकि हमने condensed milk भी इसमें एड़ करना है तो हमें थोड़ा सा ध्यान रहे कि चीनी कम दाले अब यहाँ पर मैंने लाईजी और जाइफल का जो powder है वो इसमें एड़ कर लिया है एक टीस्पून इसे भी अच्छी तरह से आप मिक्स कर लीजे अब एंड में हम दाल देंगे इसमें condensed milk अब अच्छी तरह से आप इसे भी मिक्स कर लीजे तो आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने condensed milk एड़ किया है वैसे ही यह बिलकुल लिक्विडी से हो गया है पर आप जैसे जैसे से भूनेंगे वैसे वैसे यह thickness इसमें होता जाएगा और यह जो mixture है कडाई से छूटने लगेगा तो जैसे ही यह कडाई से छूटने लगे यह mixture बनके बिलकुल रड़ी हो जाएगा और इसमें जो है thickness आ गई है इसी तरह से हमें भूनना है से और दो मिनिट हम अच्छी तरह से भून लेंगे और इसकी gas की flame बन कर लेंगे तो यह देखे अल्मोस्ट यह ready है अब हम gas की flame आफ कर लेंगे यहाँ पर मैंने एक plate ले लिया है serving bowl serving plate ले लिया है इसे मैंने घीस अच्छी तरह से grease कर लिया है आप कोई भी इस तरह की flat जो है plate ले सकते है और घीसे grease करने के बाद आप इस mixture को इसमें डाल दीजे तो यह देखे मैंने आधे हिस्से में इसे फैला दिया है ताके जो thickness है मुझे एक इंच की thickness इसमें मिल जाए अगर मैं पूरे हिस्से में फैला दूंगी तो यह इसकी thickness जो है वो बिलकुल कम हो जाएगी इसलिए मैंने आदे हिस्से में रखा है ताके एक इंच की बर्फी वाली थिकनेस हमें मिल जाए उपर से इस पे ड्राइ फूट्स दाल के आप एक स्पाचुला के मदद से इसे अच्छी तरह से प्रेस कर लीजे और इसे सेट होने के लिए रूम टेंपरेचर पे रख दीजिए तो देखिए रूम टेंपरेचर पे जैसी ये थंडा हो जाता है ये बिलकुल सेट हो जाता है हमें इसे फ्रिज में रखने के भी कोई जरूरत नहीं है तो रूम टेंपरेचर पर ही यह प्रॉपरली सेट हो जाता है अब हम से नाइफ की मदद से कट कर लेंगे तो देखे हमारी इंस्टिंट बर्फी जो के हमने कोकनेट और सूजी से बनाई है बिलकुल बनके रेडी है इसे हार्डली 15 मिनिट्स लगते है पूरी तरह से बनने के लिए बहुत ही जटपड बन जाती है और बहुत ही टेस्टी बनती है अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई है तो जल्दी से इसे लाइक करे शेयर करे और अगर आप मेरी चैनल पे नए है तो मेरी चैनल को सबस्क्राइब भी जरूर करे